Hey guys, welcome to Knowledge Treasure Hunters. हम अपनी पॉलिटी की सीरीज़ को कर रहे थे जिसको आज हम कंटिन्यू करेंगे। हमने अपने पिछले वीडियो में यूपीएससी, एसपीएससी इन सब के बारे में पढ़ा था और आज हम देखते हैं FINANCE COMMISSION. और अभी हम कर क्या रहे हैं, वैसे वैसे कर रहे हैं हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ को, जिसका एक पार्ट है FINANCE COMMISSION, जिसको अभी हम देखेंगे। तो इस FINANCE COMMISSION क्या होता है? अब जैसे कि हमने देखा कि जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन ने दी हैं, तो कोई ना कोई आर्टिकल भी होगा। तो FINANCE COMMISSION जो है उससे उसको कौन सा आर्टिकल डील करता है? आर्टिकल नंबर 280, ठीक है, 280, 280। तो आर्टिकल 280 जो है वो डील करता है FINANCE COMMISSION से, ठीक है। FINANCE COMMISSION एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है। क्वासी जुडिशियल बॉडी मतलब क्या होता है? मतलब कि ये पूरी तरीके से तो एक जुडिशियल बॉडी नहीं है, लेकिन हाँ इसके पास में जुडिशरी पावर्स भी होती हैं, ठीक। इसको कौन बनाता है? तो इसको बनाते हैं हमारे प्रेसिडेंट, वो भी 5 साल के लिए, ठीक है। या तो फिफ्थ ईयर में बनाएँगे या फिर हो सकता है तो पहले भी बना सकते हैं। ये बात हुई FINANCE COMMISSION की। अब देखते हैं इसके कंपोजिशन को कि मतलब इसका क्या कंपोजिशन है, कितने मेंबर्स होते हैं, ये सब देखेंगे इसमें। The FINANCE COMMISSION जो है ये इसमें एक चेयरमैन होते हैं और 4 और मेंबर्स होते हैं। तो गाइस अभी तक अगर आप मुझे फॉलो करते आ रहे हो तो आपको पता होगा कि अभी तक हमने जितनी बॉडीज़ देखी हैं उनमें फिक्स्ड नंबर नहीं था, लेकिन ये पहली बॉडी ऐसी आई है जिसमें फिक्स्ड नंबर है कि एक चेयरमैन होंगे और 4 और मेंबर्स होंगे, टोटल 5 मेंबर्स होंगे। तो ये चीज़ याद रखना कि ये जो कमेटी है इसके मेंबर्स की संख्या जो है नंबर वो फिक्स है, एक चेयरमैन और 4 दूसरे मेंबर्स होते हैं और उनको भी अपॉइंट प्रेसिडेंट ही कर रहे हैं। अब तक जितनी बॉडी कवर की है उन सब में कौन कवर, अ, कौन अपॉइंट कर रहा है, तो प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। अब इनका टेन्योर क्या है? तो they hold office for such period as specified by the president in his order. ये इनका पीरियड क्या है कि उतना टाइम ये रहते हैं जितना टाइम प्रेसिडेंट ने अपने ऑर्डर में प्रेस्क्राइब किया हुआ होता है। और ये रीअपॉइंट के लिए, रीअपॉइंटमेंट के लिए भी एलिजिबल हैं। अब तक जो बॉडीज़ कवर की हैं उनसे बिल्कुल अलग होता जा रहा है सब, देखो क्यों, क्योंकि उसमें क्या था, पीरियड फिक्स था, इसमें पीरियड जो है प्रेसिडेंट के विल के ऊपर है। नेक्स्ट, ये एलिजिबल है रीअपॉइंटमेंट के लिए, जबकि अब तक जो पड़ा है उसमें कोई भी रीअपॉइंट के लिए अब एलिजिबल नहीं था।
The Constitution authorizes the Parliament to determine the qualifications of members of the Commission and the manner in which they should be selected. Constitution ने अथॉरिटी दी है इस बार पार्लियामेंट को, प्रेसिडेंट को नहीं दी है, पार्लियामेंट को दी है कि वो डिटरमाइन करेंगे कि जो मेंबर्स हैं उनकी क्या क्वालिफिकेशंस होगी, ठीक है, और किस मैनर में उनको अपॉइंटमेंट किया जाएगा। फिर है according to the parliament has accordingly the parliament has specified the qualifications of the chairman and members of the commission. और इसी के अकॉर्डिंग जो है इनकी क्या क्वालिफिकेशंस होंगी वो डिसाइड कर दी हैं पार्लियामेंट ने। अब क्या क्या क्वालिफिकेशंस हैं, तो इन्होंने बोला कि चेयरमैन जो है वो ऐसा पर्सन हो जिसको पब्लिक अफेयर्स में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होनी चाहिए, ठीक है। चेयरमैन कौन होगा? वो पर्सन जिसको पब्लिक अफेयर्स में काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो। और जो दूसरे चार मेंबर्स हैं उनको कहाँ से सिलेक्ट किया जाएगा? उनको सिलेक्ट ऐसे किया जाएगा कि या तो वो क्या हो, जज हो हाई कोर्ट के, या फिर हाई कोर्ट के जज बनने लायक हों, ठीक है, उतने क्वालिफाई हों, तब तो वो सिलेक्ट कर लिया जाएगा। या फिर उनको स्पेशलाइज्ड नॉलेज हो फाइनेंस और गवर्नमेंट के अकाउंट्स की, या फिर वो पर्सन हो जिनको फाइनेंशियल मैटर्स में काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो, या फिर एडमिनिस्ट्रेशन में काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो, या फिर वो पर्सन हो जिनको स्पेशल नॉलेज हो इकोनॉमिक्स की, तो उन पर्सन्स को हम क्या करेंगे, FINANCE COMMISSION में अपॉइंट कर सकते हैं। अब देखते हैं इसके क्या फंक्शंस हैं। हमने FINANCE COMMISSION बनाई पर क्यों बनाई? The Finance Commission is required to make recommendations to the President of India on the following matters. अब FINANCE COMMISSION इसलिए बनाई है जिससे कि वो क्या कर सके, जो इंडिया के प्रेसिडेंट हैं उनको कुछ मैटर्स पर रिकमेंडेशंस दे सके। अब वो मैटर्स कौन से हैं, जैसे कि the distribution of the net proceeds of the taxes to be shared between centre and the states and the allocation between the states of the respective shares of such proceeds. ठीक है, तो जो टैक्सेस हुई हैं, टैक्सेस कलेक्ट हुआ है, तो कितना शेयर जाएगा सेंटर के पास, कितना शेयर जाएगा स्टेट के पास में, इस बात का रिकमेंडेशन कौन देगा, आपका FINANCE COMMISSION देगा। Next is the principles that should govern the grants in aid to the states by the centre. ठीक है, अब जो सेंटर स्टेट्स को ग्रांट्स इन एड देगा तो वो कौन से प्रिंसिपल्स के बेसिस पर देगा, ये भी डिसाइड कौन करता है, FINANCE COMMISSION जो है वो रिकमेंडेशंस देता है इसमें, इस मामले में। फिर है the measures needed to augment the consolidated fund of a state to supplement the resources of the panchayats and the municipalities in the state on the basis of the recommendations made by the State Finance Commission.
क्या है कि जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट है, ठीक है, फिर उसको कैसे बनाया जाएगा, फिर कहाँ उससे पैसे कैसे पंचायत को दिए जाएंगे, कैसे म्यूनिसिपैलिटीज़ को दिए जाएंगे, जो स्टेट FINANCE COMMISSION जो है उसने रिकमेंडेशन दी है तो किस बेसिस पे उसको पैसे दिए जाएंगे, ये सारा मैटर जो है FINANCE COMMISSION रिकमेंड करता है, या कोई और मैटर जो कि प्रेसिडेंट देता है तो वो ये काम कर देता है, ठीक है। फिर till 1960 the commission also suggested the grants given to the states of Assam, Bihar, Orissa, West Bengal in lieu of assignment of any share of the net proceeds in each year of export duty on jute, jute products. 1960 तक जो कमीशन है वो, अ, ग्रांट्स जो कि स्टेट ऑफ असम, बिहार, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल को दी जाती थी, किस बेसिस पे, जो भी, अ, एक्सपोर्ट ड्यूटी आती थी जूट प्रोडक्ट से, उस बेसिस पर जो ग्रांट दी जाती थी वो भी रिकमेंड करते थे। ये जो ग्रांट हैं टेम्प्रेरी पीरियड 10 साल के लिए दी गई थी कॉन्स्टिट्यूशन से, जब कॉन्स्टिट्यूशन जब स्टार्ट हुआ था उससे 10 साल तक जो है ये ग्रांट्स टेम्प्रेरी बेसिस पे दी जानी थी। कमीशन जो है FINANCE COMMISSION वो अपनी रिपोर्ट प्रेसिडेंट को देता है। प्रेसिडेंट जो रिपोर्ट है वो दोनों हाउस जो पार्लियामेंट के हैं उनके सामने रखता है और साथ ही साथ मेमोरेंडम भी रखता है जिसमें बताया जाता है कि कौन सी बात FINANCE COMMISSION की नहीं मानी गई और नहीं मानी गई तो क्यों नहीं मानी गई। अब देखते हैं एडवाइजरी रोल को। It must be clarified here that the recommendations made by the Finance Commission are only of advisory nature and hence not binding on the government. ये बात ध्यान में रखने वाली है कि FINANCE COMMISSION इतनी ज़्यादा रिकमेंडेशंस देता तो है, लेकिन वो सारी जो रिकमेंडेशंस हैं वो सिर्फ एडवाइजरी नेचर की होती हैं। ये तो गवर्नमेंट के ऊपर है, प्रेसिडेंट के ऊपर है कि वो रिकमेंडेशंस को माने या ना माने, ठीक है। To put, to put it in other words, it is nowhere laid down in the Constitution that the recommendations of the Commission shall be binding upon the Government of India or that it would give rise to a legal right in favor of the beneficiary state to receive the money recommended to be offered by them. देखो क्या बोला गया है कि इससे ये सिर्फ रिकमेंडेशंस होती हैं, इससे किसी भी स्टेट को ये राइट नहीं मिल जाता है कि वो उसके पास लीगल राइट है कि जो भी रिकमेंडेशंस दी गई हैं उतना पैसा उनको मिलेगा ही मिलेगा। ये तो गवर्नमेंट की श्रद्धा के ऊपर है भाई कि कितना पैसा वो देगी कि नहीं देगी।